एक ओल टीचर को अपने स्टोरेंट के साथ प्यार हो जाता है पर इन दोनों में 30 साल का एज डिफरेंस था तो का इनकी स्टोरी आगे बढ़ पाए की यह आज के हमारी मुवी एलगी है 2008 की मुवी में हम देखेंगे यह बहुत ही हार्ड वाल में स्टोरी है तो अंदर इस वीडियो को जरूर देखेंगा अगर आपको वीडियो अचल लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अब बिना किसी तरीके एकस्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में गैरेक्टर डिवीड को देखते है डिवीड एक बहुत ही इंटेलिजन प्रोफेसर था और उसे एक सेबरेट टिवी शो भी दिया गया था यह बीच-बीच में रेडियो पर मुवीज और प्लेए की रिव्यू भी देता है इसी तरीके से आज उसके एक इंटर्विव चल रही थी किस तरीके से रिलेशनशिप इवॉल्ड हुए है इसके बारे में उसने अपने बुक में लिखा था इसके बारे में डिसकस करते हुए कहता है कि एक ट्राइब हुआ करते थी 1900s में वहाँ पर एक दूसरे को पाने के लिए जो स्ट्रगल करना पड़ता है उस तरीके से कोई भी स्ट्रगल नहीं था उन लोग को जो चाहिए वो हमेशा वो करते रहते थे 1950s ये 60s के अगर हम बात करें तो फेल्ड होना फार्मर होना ये बहुत ही अच्छी बात माना जाता था अगर आपके पास ये सब है तब ही आप शादी कर सकते हो इससी टाइम में डेविड की भी शादी हो गई थी पर इसके बाद फिर से अमेरिका में नहीं वेवाई कर देता है तो किसी भी एक जगा बस टग नहीं रहना चाहता है यही रीजन था उसका डिवास भी हो चुका है वह हमसे कहता है कि ओल लेज के एक बहुत ही अजीब बात होती है यह अचानक से आ जाता है और आप कभी रियलाइज भी नहीं करते है अंदर से तो आप यंग ही फिल करते हो वो फिर अपनी स्टोरी सुनाना स्टार्ट करता है उसने का कौन से ला मेरी स्टूडेंट थी बाकी स्टूडेंट में से वो बहुत ही अलग लगती थी वो इस तरह की से ड्रेस करती थी जैसे किसी लॉयर फर्म में वो काम करती हो हमेशा ब्यूटिफुल होती है तो उनके लोग पार्टी रखता है यहावर उसे जोबी लड़ की अच्छी लगती है उसे अप्रोच करता है कंसुला की ग्लास खतम होने के बाद भी वो इसे डाइप की पार्टी रखता है डेविड के घर में काफका का लेटर था यह देखकर कंसुला बहुत ही सप कंसुला ने कहा कि शायद मेरे फादर से मुझे मिलते हैं डेविड उसके बारे में और भी जान लेता है कंसुला कहती है कि पहले मैं लौफर्म में काम करती थी पर मेरे पैरन्स जाहते थे कि और सी जाकर मैं अच्छी से एजुकेशन करूं तो इसी वज़े से मैं आई अलग-अलग philosophy music इन सारी चीज़ों पर बात करते हैं डेविड को कंसुला बहुत ही अच्छी लगी थी इस वज़े से सारी बाते हो उसकी सुन भी लेता है फाइनली डेविड ने उसे पूछ लिया एक प्ले होने वाला है क्या तुम वहाँ मेरे साथ चल सकती हो कंसुला भी इसके लिए उसे हा कहती है अब नेक्स सीन में कंसुला के बारे में डेविड और उसका फ्रेंड जॉज ये दोनों बात कर रहे थे जॉज को इस सब बहुत ही अजीब लगता है तुम उसके साथ प्ले देखने के लिए जाओगे तुम दोनों के बीच में कुछ भी हो नहीं सकता अगर तुमें सिर्फ इंटिमेसी की रिलेशनशिप चाहिए तो इसमें इस सब चीजे मत डालो डेविड को कंसुला बहुत ही पसंद आई थी और इन सारी चीजों को इग्नोर करता है आज रात हम डेविड को कैरोलीन के साथ इंटिमेट होता देखते है कैरोलीन उसके एज की है वो एक बिजनेसमैन हैं तो कभी भी सीटी में नहीं रहती जब यूए आती है तो डेविड के साथ ही होती है यह पिसलिप बहुत सालों से एक दुसरे को जानते हैं यह दोनों जब इंटिमेट हुए तभी डेविड को अपने बेटे का कॉल आया था डेविड उस असपर ज़्य गुस्सा होता है नेकसिंद में कंसुलो और डेविड प्लेए यह लोग चल सकते है यहाँ पर बहुत ज्याद़ लोग है इसे इतने ज्याद़ लोग पसंन नहीं डेविड कहता है तो तुम मेरे घर आसकती हो इसम्गिन करो अगर मैं हुआरी घर आया तो दूसरे करीब आ गए थे इसी मिटिंग के बारे में नेक्स सीन में डेविड और उसका फ्रेंड जॉज ये दोनों बात कर रहे थे जॉज इन सारी बातों से बहुत ही सप्राइस था गयता है तुम दोनों में कुछ भी होने नहीं वाला वो फिर से कभी भी तुमें कॉल भी न देखी कंसुला डेविड से बूशती है कि तुम्हारे कितने अफेर्स थे डेविड ने कहा कि 40-50 होंगे पर काउन कोन कर रहा है वो कंसुला से बूशता है उसने कहा कि आज तक पाज बॉइफ्रेंड थे इस बात से डेविड सेलर सो गया था वो रिलाइस करता है कि वो कंस जाता था जौज उसे समझाता है कि तुम्हें उसे छोड़ना पड़ेगा आज ना कल उसे छोड़कर चली जाएगी तो आज ही अगर तुम मुवाउन करना स्टार्ट करोगे तो तुम्हारे लिए अच्छा होगा अब इसी ब्रेकप के बारे में बात करने के लिए अलग प्लेसिस पर जाना चाहती है अब डेविड को बात तो करनी थी ब्रेकप की पर उसने का क्यों ना हम दोनों खुमें हम बहुत सारी जगा पर जा सकते हैं एक दिन कंसुला ने डेविड से का कल हम दोनों मिल नहीं सकते हैं कल मेरा ब्रदर आने वाला है उसके साथ ही प वो पूरे दिन सिर्फ कंसुला के बारे में सोच रहा था उसे लगता है को किसी और के साथ है कंसुला जहाँ पर जाने वाली थी राद में वो वही पर पहुच गया वो पुछती कि तुम यहां कर क्या रहे हो डेविड ने गा कि मेरे फ्रेंड से मिलने के लिए में नेबर ह कर सकती है उसे बुछती है हम दोनों में तुम्हें क्या फ्यूचर लगता है डेविड ने कहा कि में फ्यूचर के बारे में सोच कर डरने लगता हूँ हम दोनों में 30 साल का एज डिफरेंस है कंसुला के तिया मुझे इस बात से कुछ भी फरक नहीं पड़ता मैं तुमारे स जात रहना चाहती हूँ इस बात से दोनों बहुत ही खुश थे डेविड हमेश आपने आप पर डाउट करता है कि कंसुला उसके साथ क्यू है वो खुद यंग नहीं कि कंसुला उसके बौड़ी के लिए उसके साथ हो अभी भी उसने कैरोलीन के साथ अपने हुए तो कैरोलीन को कंसुला का टैंपॉन मिल जाता है इस बात से बहुत जाता गुस्ता हो गई वो डेविड से पुछती है कि यह क्या है हम दोनों में जो भी है यह बहुत ही पर इसके बदले में मैंने सिर्फ तुम से एक ही बात मांगी है कि तुम मुझसे ऑनेस रहो वो देखते हैं कि डेविड और कंसुला या अलग अलग प्लेसेस पर घूम रहे थे वो उसकी बहुत सारी फोटोज लेता है वो सोते वग ड्रूग करती है फिर भी डेविड को बहुत अच्छा लगता है इन सारी बातों को देखकर जौज ने उसे कहा कि ब्यूटिफुल लड कि अच्छा रखान ने निए इसलिए बात कर धने गुद्ट बात बताओं मुझे पता है कि उन दोनों में अफेर होगा डेविड कहता है कि शादी करना मेरे लिए लिएक मिस्टेप थी इन दोनों को एक दूसरे को डेट करते हो इतने सारे दिन हो चुके बर फिर भी डेव वने फ्रेंड से बात कर रहा था तो कहता है कि वो लोग सब मुझे क्रीब समझेंगे यह बहुत ही जादा अजीब होगा जब इस पार्टी का डे आया तो डेविड तो रेडी था पर फिर भी उसे यहां जाना सही नहीं लगता वो कंसुला को कॉल करता है कि मैं ट्राफिक में फसा हुआ हो आज मैं आ नहीं सकता इस बात से हो बहुत ही जादा अपसेट होगे कंसुला ने उसके घर पर एक मैसेज छोड़ा कहता है तुम लोगों के सामने बहुत ही वाइस लगते हो अलग-अलग इंपोर्टन चीज़ों के बार में बात करते हो जब मैंने एक पार्ट से मिलने के लिए उसका बेटा आया जैसे कि हम पता है कि डेविड अपनी फैमिली को छोड़ कर गया था इस वज़े से उसका बेटा उसे हेट करता है पर आज उसका बेटा आकर उसे कहता है कि मेरा अफेर चल रहा है उसके बार में पता नहीं था जिस लेडी के साथ उसका वाइफ को बता दिया था जिसके साथ वाफेर कर रहा है उसके पैरन्स को भी मिलने जाने वाला था डेविड कहता है कि तुम्हारी सिच्वेशन तो बहुत यह लग है मुझे पता था कि मैं मैरेज में टिक नहीं सकता इसी वज़े से एक डिगनिटी से मैंने डिवॉस ले लिया था उसका बेटा कहता है कि आपका लॉजिक बहुत ही घटिया है डेविड नों से क्लेर किया कहा कि तुम्हारे पास एक ही फादर है मैं तुम्हारे साथ रिलेशन्शिप मिंटेन करना चाहता हूँ तुम्हें भी इसके लिए कुछ एफ़र्ट करने चाहिए कंसुला के जाने के बाद डेविड बहुत ही अपसेट था तो उसका फ्रेंड उसके पास है उसे अपने हाथों से खिलाता है डेविड कहता है तुम्हारी वाइफ बहुत ही लखी है उसके फ्रेंड ने कहा कि बहुत सालों बात में और मेरी वाइफ में अब बहुत ही अच्छे रिलेशन्शिप है हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं लाइफ में इस तरीके से अलग-अलग सप्राइज़ आते रहते हैं तुम्हें मुवाउन करना चाहिए डेविड के फ्रेंड को एवाड मिलने वाला था तो कहता है यह तुम मेरे लिए इंट्रोड़क्शन करना डेविड को इसके देविड ने का यह तुम से बहुत प्यार करता था अब इसके बाद उसकी डेथ हो चुकी थी नेकसिन में देखते हैं कि क्यारोलेन और डेविड यह दोने एक साथ थैं डेविड एक बात रियलाइस करता है कहता है हम हमारी लाइफ बहुत ही अजीब तरीकी से जीते आए ह कैरोलेन कहती है मैं भी अपनी लाइफ में बहुत ही अकेली हूँ कभी-कभी मुझे इंटिमेट होने के लिए पेग करना पड़ता है पूरी लाइफ उसने अकेली गुजारी है पर हो कहती है बहुत सारे कपल्स होते है जिस तरीके से हम बात करे है वो अपनी पूरी एक फ्रेंशिप है जो हमने आज तक कंजर्व करकर रखिया अब इसके बाद मुवी में डारेकली दो साल बीच चुके थे डेविड ने भी मुवान कर लिया था एक दिन आचानक से उसे कंसुला का मैसेज आता है उसे बहुत ही इंपोर्टन बात करना चाहती थी पर डेवि कंसुला के हेल शॉट हो चुके थे डेविड की बुशने पर वो कहती है कि मैं खुद ही इसे काट रही हूँ इसके जाने पर फिर मुझे दुख नहीं होगा उसे पता चला था कि उसे ब्रेस्ट कैंसर है डेविड को बात सुनकर बहुत ही जादा बुरा लगता है वो रोने कंसुला ने भी प्रोमिस किया उसे लगता है कि अपने लाइफ का उसने बहुत सारा टाइम बरबात कर दिया सोने में रिलेशन्शिप में एक दूसरे से जगडने में वो कहती है जितना तुम ने मुझसे प्यार किया था उतना कोई भी नहीं कर सकता अब मेरी ब्यूटी मि सपोर्ट करना चाता था पर गंसुला कहती है मुझसे जादा तुम डरे हुए प्लीज इन सब से तुम मत कुझरो डेविड ने अपने बेटे से अच्छे डॉक्टर का पता लेगर कंसुला को दे दिया उसका अब ऑपरेशन होने वाला था डेविड अपने बेटे से सारी चीज़ों को लेकर बात करता है उसके बेटे ने अपने अफेर को छोड़ दिया था वो अपनी वाइफ के साथ अब खुश था कंसुला का ओपरेशन होने के बाद वो डेविड को अपने पास बुलाती है कंसुला कहती है कि मेरे ब्रेस्ट कार्ट दिये गए है क्या मैं और अब भी करता है उसे उसके बॉड़ी से कोई भी फरक नहीं पढ़ता डेविड ने कंसुला का फर्स क्लाश चू लिया था इसके बारे में कंसुला को सब कुछ पता था वो भी फर्स मुमेंट से उसके प्यार में थी अब इनके बास जो भी टाइम बजा था ये दोनों एक साथ ही इस पेंड करते हैं अब लाइफ में आगे क्या होगा इन दोनों को नहीं पता पर इने एक साथ रहना है इस पर ये दोनों फर्म है इसे के साथ इस मुवी के बहुत ही ब्यूटिफुल सी एंडिंग हो जाती है अगर आपको वीडियो चलगा तो प्लीज इसे लाइ क्या है